बच्चों, अब हम लोग देखेंगे कॉमन डिजीज़ इन ह्यूमंस। हमने बात की थी ह्यूमन हेल्थ और डिजीज़ हमारा टॉपिक है, जो आपकी एनसीईआरटी का एट्थ टॉपिक है। ठीक है, टर्म टू के लिए हम लोग बात कर रहे हैं, कॉमन डिजीज इन ह्यूमंस को देखते हैं। कॉमन डिजीज और जब ह्यूमंस की जब हम लोग बात करते हैं तो बहुत बड़ी वैरायटी है, बहुत सारे एनिमल्स हैं, वाइड रेंज ऑफ एनिम ऑर्गेनिज्म हैं। जैसे अगर आप देखें तो बैक्टीरिया है, वायरस है, फंगी है, है ना। इसके अलावा भी अगर आप देखें तो और भी चीज़ें हैं, ठीक है, प्रोटोजोन्स हैं, हेलमिन्थ्स हैं, ये सभी हैं। ये सभी जो ह्यूमन में बीमारी या डिजीज़ पैदा करते हैं। ह्यूमन में डिजीज़ पैदा करने वाले ऑर्गेनिज्म को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों? पैथोजन्स कहते हैं। तो कभी भी टर्म आए कि पैथोजन कौन होते हैं, तो पैथोजन वो हैं जो किसी भी ह्यूमन में डिजीज़ पैदा करने वाले ऑर्गेनिज्म हैं, जो डिजीज़ पैदा करते हैं। ठीक है, इनमें से अधिकतर जो पैथोजन होते हैं ना, वो पैरासिटिक होते हैं। ठीक है, तो आपकी लाइन भी है, most parasites are therefore pathogens. अधिकांश पैरासाइट्स पैथोजन होते हैं क्योंकि ये होस्ट के अंदर या ऊपर रह के क्या करते हैं, ये उनको हार्म करते हैं, उनको हानि पहुंचाते हैं। पैथोजन हमारी बॉडी में कई तरीके से इंटर कर सकते हैं और अपने नंबर्स में ग्रोथ कर सकते हैं और हमारी नॉर्मल वाइटल एक्टिविटीज़ को इंटरफेयर करते हैं। अब जब ये सब कुछ कर रहे हैं, हमारी नॉर्मल वाइटल एक्टिविटीज़ को भी इंटरफेयर कर रहे हैं, जिससे क्या होता है, जिससे मार्फोलॉजिकल और फंक्शनल डैमेज होता है। ठीक है, अब मार्फोलॉजिकल और फंक्शनल डैमेज हुआ मतलब अब आपको डिजीज ने अफेक्टेड कर दिया है। तो पैथोजन्स को होस्ट के एनवायरनमेंट के अनुसार अपने आप को एडेप्ट करना लेना चाहिए। जैसे पैथोजन्स जो हमारे गट से एंट्री करते हैं तो उन्हें स्टोमक के लोअर पीएच में जीवित रहने के लिए या सस्टेन करने के लिए वहाँ जो विभिन्न प्रकार के डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं उनके प्रति एक, एक रेजिस्टेंस डेवलप करना होता है, तभी तो वो हमारे गट में ज़िंदा रह जाएंगे। क्योंकि लोअर पीएच होती है, पीएच बहुत कम होती है, तो फिर ज़िंदा उनको रहना तो क्या करना चाहिए, वहाँ पर उनको डाइजेस्टिव एंजाइम्स के को अपोज करने वाली एक रेजिस्टेंस होनी चाहिए उनके अंदर, तभी तो वो काम करेंगे। ठीक है, तो वो चीज़ उनको वहाँ पर अपने अंदर लानी होगी, और अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो फिर क्या हो जाएंगे, वो सर्वाइव वहाँ पर बेटा नहीं कर पाएंगे। चलिए अब हम लोग समझते हैं दूसरी चीज़ को कि typhoid की बात करते हैं। typhoid किससे फैलता है? हमें पता है typhoid साल्मोनेला टाइफाई से फैलता है। साल्मोनेला टाइफाई क्या है? एक पैथोजेनिक बैक्टीरिया है, ठीक है। इसी की वजह से क्या होता है? typhoid आता है। typhoid एक प्रकार का फीवर होता है जो ह्यूमन में होता है। अब ये जो पैथोजन है मोस्टली कंटेमिनेटेड वाटर और फूड के द्वारा हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुंच जाता है और फिर वहां पर पहुंच जाता है। जब हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुंच जाता है उसके बाद क्या करता है, ये वहां पर माइग्रेट करता है। और माइग्रेशन का मीडियम होता है ब्लड, और ब्लड के थ्रू ये माइग्रेट करता है या फिर वहां से हमारी बॉडी के अदर ऑर्गन्स में पहुंच जाता है। अब आप कहोगे इसके कॉमन सिम्टम्स कैसे पता लगेंगे कि हमको <coughs> typhoid हुआ है? तो आपकी बॉडी का टेम्परेचर होता है ना वो 39 डिग्री टू 40 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है, तो हाई फीवर आने लगता है, वीकनेस हो जाती है, स्टमक में दर्द होने लगता है, पेन होने लगता है, कॉन्स्टिपेशन की दिक्कत शुरू हो जाती है, हेड एक्ने हो जाता है और लॉस ऑफ एपिटाइट हो जाता है। <coughs> ठीक है, ठीक है, लॉस ऑफ एपिटाइट को एनोरेक्सिया भी कहते हैं, A N O R E X I A, याद रखिएगा, इसको एनोरेक्सिया भी कहते हैं, A N O R E X I A, ठीक है, इसको एनोरेक्सिया भी कहते हैं। अब बहुत सारे सेवियर केस होते हैं, सेवियर केस मतलब गंभीर मामले होते हैं। अब उन गंभीर मामलों में क्या करेंगे, गंभीर मामलों में इंटेस्टाइन में होल भी हो जाता है, जिससे क्या हो जाती है, जिससे डेथ भी हो सकती है कई सारे केसेस में। तो typhoid की वजह से कई बार कुछ केसेस में डेथ हो जाती है, ठीक है। अब typhoid फीवर के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है, तो आपको याद रखना है विडाल टेस्ट करते हैं, ठीक है। तो विडाल टेस्ट याद रखिएगा, typhoid फीवर की जांच के लिए डॉक्टर के पास जब आप जाएंगे तो आपको वहाँ विडाल टेस्ट लिखेगा, ठीक है। typhoid के लिए एक बहुत एक क्लासिक थ्योरी चलती है, ठीक है, उनका नाम था मैरी मेलोन। मैरी मेलोन, इनका निक नाम typhoid मैरी रखा गया था। इनको typhoid मैरी के नाम से भी मेडिकल साइंस की दुनिया में जाना जाता है। ये बहुत खास लेडी थी, ये बहुत मतलब फेमस लेडी रही हैं। कैसे? जो typhoid मैरी थी, इनके बारे में बड़े इंटरेस्टिंग है कि प्रोफेशन से एक कुक थी और इनको typhoid था और बरसों से था, तो ये कई सारे लोगों के यहाँ खाना बनाया करती थी। तो एक प्रकार से वो typhoid को कैरियर के रूप में, कैरियर के रूप में लेके चल रही थी। जहाँ भी खाना बनाई थी वहाँ के लोगों को भी वो typhoid फैला रही थी, ठीक है। तो इस वजह से आप समझ सकते हैं typhoid क्या है। typhoid एक प्रकार से क्या है, इन्फेक्टियस डिजीज है, कंटेमिनेटेड डिजीज है, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर पता रखना होगा। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। विडाल टेस्ट की बात हम लोगों ने की। अब हम लोग बात करते हैं pneumonia.
pneumonia एक बहुत इंपॉर्टेंट बैक्टीरिया है और ये आप सब लोग इसके बारे में जानते हैं। ये किससे फैलता है? स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया से। ठीक है, अब देखिए एक और बैक्टीरिया है जिसको बोलते हैं हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा। दो बैक्टीरिया याद रखिएगा, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, दूसरा है हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा। ये दो बैक्टीरिया ऐसे हैं जो pneumonia के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। और ये क्या करते हैं, ये हमारे जो लंग्स होते हैं ना, लंग्स में एल्वियोलाई होते हैं, एल्वियोलाई में एयर फिल्ड सैक होते हैं, उसको इन्फेक्टेड कर देते हैं। और इस इन्फेक्शन के कारण एल्वियोलाई में फ्लूइड है ना, फ्लूइड, फ्लूइड भर जाता है, जिसके कारण आपको सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, तकलीफ होती है। अब कहोगे सर इसके सिम्टम्स क्या हैं? इसके सिम्टम्स हैं फीवर आएगा, ठीक है, चिल होगा, सर्दी लगेगी, कफ होगा आपके पास, और हेडेक, सर में बहुत तेजी से दर्द होता है ऐसे केस में। सेवर केसेस में लिप्स और फिंगर नेल्स ग्रे से ब्लूइश कलर में चेंज हो जाते हैं। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लिप्स और फिंगर नेल होते हैं ना, ये क्या करते हैं, ग्रे से आपके ब्लूइश कलर में ये चेंज हो जाते हैं, ये भी बड़ी दिक्कत है। ठीक है, तो आपको याद रखना है, turn grey to bluish in colour. अब हमने आपको दो चीज़ें बताई। तीसरी चीज़ है, इन्फेक्टेड पर्सन जब किसी से बात करता है, छींकता है, तो उसके मुंह से कुछ ड्रॉपलेट्स निकलते हैं। ये ड्रॉपलेट्स या एरोसॉल को जब हम सांस लेते हैं तो वो हमारे अंदर भी आ जाते हैं। तो इन्फेक्टेड पर्सन के ग्लास का यूज नहीं करना, उसके बर्तन का यूज नहीं करना है आपको, ठीक है, उससे थोड़ा दूरी बना के रहना है। ठीक है, तो मोस्टली ग्लास और उसके बर्तन का यूज करने से ये बीमारी फैलती है। ठीक है, इसी प्रकार की कई और बीमारियां भी हैं जो फैलती हैं। तो एक ग्रुप है राइनो वायरस का। ठीक है, तो मोस्ट वायरस होते हैं ना जो ह्यूमन वायरस में डिजीज क्रिएट करते हैं वायरसेस की, तो उस वायरसेस में जाते हैं, एक वायरस आता है राइनो वायरस। तो राइनो वायरस को आप समझ लीजिए <coughs> कि आपको याद रखना है कॉमन कोल्ड जैसी चीज़ें। खैर हम लोग pneumonia की बात कर रहे थे, pneumonia में दो तीन चीज़ें और याद रखिएगा। एक आपको याद रखनी है डिसेंट्री। डिसेंट्री मतलब <coughs> किसकी वजह से होती है? सीगिला डाइसेंट्री की वजह से। प्लेग, प्लेग किसकी वजह से फैलता है? आर्सीनिया पेस्टिस की वजह से। और एक होता है डिप्थीरिया। डिप्थीरिया का क्या होता है? डिप्थीरिया के लिए कौन सा बैक्टीरिया रिस्पॉन्सिबल है? उसका नाम है कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थेरियाई। तो तीन याद रखिएगा, डिसेंट्री, डिसेंट्री किसकी वजह से होती है? सिगिला डिसेंट्री। प्लेग किसकी वजह से होता है?
यर्सीनिया पेस्टिस। और डिप्थीरिया किसकी वजह से होता है बेटा? <laughs> डिप्थीरिया होता है कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरिया की वजह से। चलिए अब हम लोग बात करेंगे typhoid और pneumonia तो हमने कर लिया। अब हम लोग कुछ वायरस की बात कर रहे थे, जैसे हमने बात की थी अभी थोड़ी देर पहले राइनो वायरस की, तो हम लोग वहाँ पर कॉमन कोल्ड वाली कंडीशंस को अब देखेंगे, ठीक है।